2017 की भाजपा लहर में भी समाजवादी पार्टी के हिस्से में एक सीट आई अमेठी की और वो जीती राकेश प्रताप सिंह ने। हमारे साथ में इस समय मौजूद है। एक बार फिर से वो प्रत्याशी हैं समाजवादी पार्टी के और हैट्रिक लगाने की तैयारी में है। बहरहाल क्या होगा, जनता फैसला करेगी। बात करते हैं राकेश जी से। राकेश जी, हैट्रिक लगाने की तरफ लगे हुए हैं आप, माहौल क्या देख रहे हैं अभी?
एक तरफा चुनाव समाजवादी पार्टी यहाँ जीत रही है और बाकी सभी पार्टियों की यहाँ जमानत जब्त होने जा रही है।
अगर बात करें देखिए आपके जो सीट है इस क्षेत्र की, तो लगातार विपक्षी दलों ने गोलबंदी कर ली कहीं ना कहीं आप का वोट काटने के लिए, लगता नहीं एक चुनौती है?
केवल विपक्षी दलों ने नहीं गोटबंदी की, यहाँ जितने हमारे कार्यकर्ता, जितने प्रधान बीडीसी हैं, सबको कोटेदार, सबको अपमानित भी किया गया और सबको रेड कार्ड दे दिया गया है। और कोई भी प्रधान बीडीसी या मानिंद व्यक्ति नहीं है जिसके बेडरूम तक पुलिस नहीं घुसी है। तो यहाँ सरकार और प्रशासन और प्रशासन दोनों लड़ रहे हैं, लेकिन वोट की चोट से जनता इनको दोनों को ठीक करने का काम करेगी।
यही आरोप पंचायत चुनाव में भी सपा लगाती रही कि चुनाव जो है वो पुलिस और प्रशासन लड़ रहा है।
वो दिखा भी आप लोगों को, चीर हरण तक तो हुआ पंचायत चुनाव में, जो जो दिखता है उसमें भी कुछ कहने की क्या ज़रूरत है, लेकिन आप लोग पूछते हैं कहना पड़ता है, तो पंचायत चुनाव में भी यही हुआ था और इसमें भी हुआ। बस अंतर इतना है कि पंचायत चुनाव में जब जनता का चुनाव हुआ तो देखिए डीडीसी जो जिला पंचायत सदस्य सबसे समाजवादी, ज़्यादा समाजवादी पार्टी की जीते। जब वो आ गया डेलीगेट पे वो चुनाव, तो उसमें गुंडई और दबंगई हुई, तो सब जनता उसका जवाब दे रही है कि जिसको जिस मनोभाव से, जिस विचार के साथ जनता ने जिता के भेजा था, उसके अनुरूप उसको काम नहीं करने दिया गया, तो उसका बदला जनता ले रही है।
इस बार सपा और भाजपा के बीच में बहुत कड़ी टक्कर मानी जा रही है।
कहीं टक्कर उक्कर में कोई नहीं है, दो तिहाई बहुमत से समाजवादी पार्टी की सरकार बनने जा रही है। उत्तर प्रदेश में फिर अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं।
गौरीगंज सीट के अलावा अगर बात करें जो बाकी की तीन सीटें हैं इस ज़िले की अगर हम बात करते हैं, अगर संसदीय क्षेत्र देखें तो एक रायबरेली में भी आती है, बाकी सीटों पर किस तरह हालात देखते हैं, कहाँ लगता है कि मुश्किल भरे हालात हैं?
देखिए लगभग तीन सीटें हम एक कंफर्म जीत रहे हैं, दो फीट पे लड़ाई है, लेकिन जीतेंगे वो भी पांचों फीट हम समाजवादी पार्टी के लोग जीतेंगे।
कौन सी तीन सीट आपको लगता है कंफर्म जीतेंगे?
अब वो आप, अब हम तो कहेंगे पांचों फिर हम जीतेंगे।
लेकिन जिस पे सबसे ज़्यादा भरोसा है अपनी सीट के अलावा वो दो और कौन सी, इस पर लगता है कि कहीं कोई मुकाबला है ही नहीं?
नहीं, हम अमेठी भी जीत रहे हैं, हम फलवन भी जीत रहे हैं, जगदीशपुर में थोड़ी लड़ाई है और तिलोई में लड़ाई है।
अमेठी की आपने बात की, अमेठी में देखिए लंबे समय से जो राजा परिवार से सदस्य हैं, इससे पहले अगर देखिए गरिमा सिंह वो विधायक रहीं, अब संजय सिंह लड़ रहे हैं, संजय सिंह पहले मंत्री भी रहे, तो लगता नहीं है कि काफ़ी मजबूत है वहाँ पर उनकी पैठ?
देखिए पिछली बार यही संजय सिंह की पत्नी लड़ी थी तो मात्र कांग्रेस से उन्नीस हज़ार वोट पाई थी, और अब राजाओं के गेट पे जनता इंतजार करे दिन दिन अपने जनप्रतिनिधि से मिलने के लिए, इससे ऊब चुकी है। जो जनता के, के लिए जनप्रतिनिधि सुलभ है, उपलब्ध है, उसी को जनता वोट देने जा रही है, उसी को वोट भी दे रही है। वो गया जमाना कि जब लोग गांव में एक घर पे चले जाते थे, पूरा गांव वोट दे देता था, अब वो नहीं रहा। अब हर, हर मतदाता चाहता है कि जिसको मैं मतदान कर रहा हूँ वो मेरे सीधे संपर्क में रहे। इस मुद्दे पे ही वोट होगा यहाँ।
आपकी सीट पर भाजपा से लड़ाई नहीं मानते?
नहीं, किसी भी लड़ाई नहीं, यहाँ सबकी जमानत जब्त होगी। पिछली बार पूरे उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को सबसे कम वोट गौरीगंज ही सीट पे मिला था और कांग्रेस के, बसपा के और भाजपा की जमानत जब्त हुई थी। इस बार कांग्रेस की भी हो जाएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ में Rakesh Singh जी, जो बिल्कुल आ, कह सकते हैं कि निश्चिंत हैं और कह सकते हैं पूरा कॉन्फिडेंस है कि एक बार फिर से वो इस सीट को जीतेंगे, अपनी हैट्रिक भी पूरी करेंगे। और सिर्फ इस सीट पर ही नहीं बल्कि अगर हम पांच अमेठी संसदीय क्षेत्र की सीटों की बात करें, जिसमें एक रायबरेली ज़िले में भी आती है, तो उन पांच में ये दावा है कि तीन सीट बिल्कुल क्लियर हैं, दो पर वो लड़ाई मानते हैं खाली। हालांकि क्या होगा ये तो 10 मार्च को सबके सामने आएगा। कैमरा सहयोगी जितेंद्र के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, अमेठी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।